आपके ग्राहक की खुशी से आपकी दुकान पर ग्राहक को लाने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
नमस्कार, स्वागत आप सभी का बाजारों की चाल में। मैं हूं आपके साथ अखिलेश राठी और बाजारों की चाल में आप सबके लिए एक बार फिर से लेकर आ गया हूं यहाँ पे कृषि फसल बाजार का अपडेट। जानेंगे कि शाम के कारोबारी सत्र में कृषि फसलों का वायदा बाजार N C D E X कैसा ट्रेड करता नजर आ रहा है, किस कृषि फसल के अंदर कितनी मंदी तेजी देखने को मिल रही है और उस पर हमारे एक्सपर्ट की क्या राय रहेगी, ये सब जानने की कोशिश करेंगे। तो हम देख रहे हैं कि आज शाम के कारोबारी सत्र में कृषि फसलों के वायदा बाजार N C D E X पर लगभग सारी ही कृषि फसलों में जोरदार तेजी देखने को मिल रही है। सारी ही कृषि फसलें काफ़ी अच्छे खासे लेवल्स पर ट्रेड करती नजर आ रही हैं। सुबह के मुकाबले अगर आप शाम की कीमतों पर कंपैरिजन किया जाए दोनों को, तो हम देख रहे हैं कि शाम में ज़्यादा तेज़ी देखने को मिल रही है और कल के मुकाबले भी अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल रही है। सबसे पहले शुरुआत करेंगे हम यहाँ पे कैसर सीड से। देख रहे हैं कैसर सीड का जनवरी वायदा छः हज़ार अट्ठासी पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, छः हज़ार चौरानवे का ही लगा चुका है, लगभग दो फीसदी की तेजी। देख रहे हैं कि कैसर सीड की कीमतों में यहाँ से तेजी देखने को मिल रही है। भले ही हम देख रहे हैं कि प्रोडक्शन कम रहने की वजह से कैसर में थोड़ी बढ़त देखने को मिली थी, लेकिन लॉकडाउन के भी चांसेस हैं जिसकी वजह से जो डिमांड है वो कहीं ना कहीं इम्पैक्ट होती नजर आ सकती है। तो ऐसी सिचुएशन के अंदर आगे जाके कैसर सीड में क्या करके चलना सही रहेगा, जान लेते अपने एक्सपर्ट से। इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं मोतीलाल ओसवाल के वाइस प्रेसिडेंट अमित सजेजा जी। अमित जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका Market Times TV पर।
जी नमस्कार।
नमस्कार अमित जी। अमित जी, सबसे पहले बात करूं अगर कैसर सीड से, तो देख रहे हैं कि कैसर सीड को हमने पाँच हज़ार आठ सौ, पाँच हज़ार नौ सौ के ऊपर लगभग एक से डेढ़ कारोबारी सप्ताह तक ट्रेड होते हुए देखा है। अब देख रहे हैं कि छह हज़ार के ऊपर आज ट्रेड करता नजर आ रहा है और लगभग इकसठ सौ के करीब का हाई लगा चुका है। सिर्फ छह पॉइंट की दूरी है इकसठ सौ का लेवल टच करने में। आपको क्या लगता है, क्या यहाँ से कैसर सीड में बढ़त का दौर जारी हो गया है या फिर यहाँ से प्रॉफिट बुकिंग बनेगी और कैसर सीड फिर से अट्ठावन सौ के लेवल्स पर आ जाएगा?
जी देखिए, ओवरऑल तो काफ़ी चीज़ें हम देख रहे हैं कि एक करेक्शन में रहा है और पिछले समय जब हमारी बात हुई थी तो यही था कि छप्पन सौ से सत्तावन सौ का रेंज थोड़ा इम्पोर्टेंट रेंज ज़रूर है।
हम्म
आ, मुझे लगता है कि एक दौर जो है करेक्शन का हुआ है और ये पॉसिबल है कि हम दोबारा एक दायरे में नहीं जाकर एक ट्रेंड ज़रूर दिखा सकते हैं। तो मैं समझता हूँ कि एक इमीडिएट बॉटम price ने दिखा दिया है और ये पॉसिबल है कि हम price और बढ़ता हुआ देखेंगे।
हम्म
इमीडिएट तौर पर मुझे लगता है कि बासठ सौ पचास का एक स्तर लेके चला जा सकता है जो एक टारगेट होगा।
हम्म
अगर वो निकल जाता है तो रेंज में से टोटली निकल जाएगा और हो सकता है कि हम लगभग पैंसठ सौ तक के लेवल भी देख पाएंगे। तो मैं फिलहाल एक्चुअली बाय ऑन डिप की रणनीति पसंद करूंगा रादर देन दोबारा रेंज में जाने की।
हम्म जी।
तो यानी कि कैस्टर में अगर बासठ सौ पचास का लेवल निकल जाता है तो अमित जी के मुताबिक कैस्टर में और भी अच्छी तेजी देखने को मिल सकती है। तो कैस्टर सीड में अमित जी की तरफ से बाई ऑन डिप यानी निचले स्तरों पर खरीदारी की सलाह रहेगी। ये सब जी बात करें अगर बिनौला खल की, तो बिनौला खल का जनवरी वायदा देख रहे हैं तैंतीस सौ के ऊपर ही ट्रेड करता नजर आ रहा है, तैंतीस सौ चौरानवे का ही लगा चुका है, चौंतीस सौ से सिर्फ छः पॉइंट की दूरी पर है। अमित जी आपको क्या लगता है, क्या अगर यहाँ पे क्या बिनौला खल एक बार फिर से चौंतीस सौ का लेवल टच कर देता है तो क्या वहां पर सस्टेन होने की कुछ चांसेस बन रहे हैं अभी?
जी देखिए, ओवरऑल तो मुझे लगता है कि बिनावा खल में पोजिशनली तेजी ही है। सत्ताईस सौ के ऊपर जो तेजी शुरू हुई है वो आज भी जारी है और इनफैक्ट मैं समझता हूँ कि उनतीस सौ के ऊपर तो बाजार ने पेस पकड़ी है और अभी और भी जो बायर हैं साइडलाइंस पे हैं एंटर करने के लिए, तो मेरे हिसाब से ये तेजी का जो रुझान है वो जारी रहेगा।
हम्म
पोजिशनल बेसिस पे मैं समझता हूँ कि पैंतीस सौ पचास के स्तर हमें देखने मिलेंगे। तो करंट मार्केट से भी करीबन चार से पाँच फीसदी की तेजी मुझे पोजिशनली और दिखाई देती है। शॉर्ट टर्म बेसिस पैंतीस सौ से बत्तीस सौ नब्बे का एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, जब तक वो होल्ड कर रहा है इमीडिएट तौर पे तेजी की संभावना है।
जी
शॉर्ट टर्म टारगेट चौंतीस सौ चालीस और उसके बाद लगभग पैंतीस सौ पचास का लक्ष्य दो से तीन हफ्ते के व्यू पॉइंट से लेके चला जा सकता है।
जी ये सब जी बात करें अगर मसालों की, तो मसालों में देखने की आज धनिया में काफ़ी अच्छी तेजी बनती नजर आई है। धनिया नौ हज़ार पाँच सौ नौ हज़ार छह सौ पर तो ट्रेड करता नजर आ ही रहा था काफ़ी समय से, लेकिन आज देख रहे हैं नौ हज़ार आठ सौ के ऊपर ट्रेड करता नजर आ रहा है। आपको क्या लगता है, क्या आने वाले दिनों में धनिया दस हज़ार के भी लेवल्स दिखा देगा या फिर यहाँ से प्रॉफिट बुकिंग बनेगी?
जी नहीं, मुझे प्रॉफिट बुकिंग तो आती हुई नहीं दिखती। मुझे लगता है कि ये दौर जारी रहेगा और आ, काफी कंसोलिडेशन के बाद प्राइसेस निकली है।
हम्म
हमने एक जो दायरा देखा था नौ हज़ार से आठ हज़ार के बीच, जो लगभग दो महीने तक प्राइसेस ने कंसोलिडेट किया था, तो वो एक बेस थी जिसके बाद हम प्राइसेस को रैली होता हुआ देख रहे हैं। वहाँ पर काफी एक्यूमुलेशन हमने देखी, निवेशकों द्वारा बाइंग आते हुए देखी और मुझे अब लगता है कि ये जो तेजी है ये जारी रहेगी। इमीडिएट तौर पर नौ हज़ार आठ सौ पचास का ही ब्रेकआउट है।
हम्म
टेक्निकली अगर हम देखें तो यानी उसके ऊपर और बाइंग आकर्षित हो सकती है आ, और जो जो निवेशक है लंबी अवधि के वो और एंटर करेंगे नौ आठ सौ पचास के ऊपर और उसके ऊपर हम लगभग दस हज़ार दो सौ तक के भी लक्ष्य देख पाएंगे। तो मैं समझता हूँ कि इमीडिएट तौर पर अगर नौ आठ सौ पचास के ऊपर प्राइसेस निकलती है तो ऐड किया जा सकता है नौ हज़ार छह सौ के स्टॉप लॉस के साथ और इमीडिएट तौर पर दस हज़ार दो सौ से दो सौ बीस तक का एक पोजिशनल टारगेट लेके चला जा सकता है।
जी ये सब जी बात करें अगर जीरा और हल्दी की, तो जीरा और हल्दी में भी देख रहे हैं आज बढ़त देखने को मिल रही है, लेकिन ज़्यादा देखने को नहीं मिल रही है। आपको क्या लगता है जीरा और हल्दी में ये कारोबार इस हफ्ते कैसा रहेगा?
जी देखिए, हमने हल्दी में भी एक कंसोलिडेशन का दौर देखा था और उसके बाद बाजार ने तेजी पकड़ी है फिर से। आ, तो जो भी आ, मसाला पैक में जो भी कमोडिटीज हैं उनमें जनरली एक तेजी का रुझान बना रहेगा, ऐसा मेरा मानना है।
हम्म
शॉर्ट टर्म बेसिस हल्दी का अगर लक्ष्य लिया जाए तो ग्यारह हजार तीन सौ का एक लक्ष्य लेके चल सकते हैं। आ, एकदम छोटी अवधि में मुझे लगता है कि दस हजार तीन सौ पचास का एक सपोर्ट है तो उसके नीचे स्टॉप होना चाहिए। करंट price से लगभग छह सौ से साढ़े छह सौ रुपए की और तेजी हम आने वाले कुछ सेशंस में एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जबकि तीन सौ रुपए का स्टॉप मेंटेन करना जरूरी है। उसी प्रकार अगर मैं जीरे की भी बात करूं तो हमने देखा है कि जीरे में भी एक गिरावट का दौर देखा गया था पिछले महीने, लेकिन उसके बाद लगातार तेजी का रुख देख, देख रहे हैं और जब से सत्रह हजार के ऊपर price निकली है तब से अच्छी तेजी बाजार में दिखाई है।
हम्म
मुझे लगता है ये तेजी और भी जारी रहेगी। थोड़ी बहुत एक लंबी अवधि का अगर मैं टारगेट लूँ तो मुझे लगता है कि हम आ, बहुत ही जल्द लगभग बीस हजार दो सौ तक के भी लक्ष्य देख पाएंगे।
हम्म
शॉर्ट टर्म बेसिस उन्नीस हजार एक सौ का लक्ष्य लेके चल सकते हैं, जो हो सकता है हमें आने वाले आ, एक हफ्ते से दस सेशन के अंदर अंदर हासिल होता हुआ दिख सकता है। इमीडिएट तौर पर जीरे में अगर सपोर्ट देखा जाए तो सत्रह हजार आठ सौ का एक इमीडिएट इंपॉर्टेंट सपोर्ट है और उन्नीस हजार एक सौ का एक लक्ष्य लेकर चल सकता है।
हम्म जी ये समी जी बात करें अगर ग्वार कॉम्प्लेक्स की, तो ग्वार कॉम्प्लेक्स में देख रहे हैं आज काफ़ी अच्छी बढ़त बनती नजर आई है। ग्वार गम में देख रहे हैं ग्यारह हज़ार आठ सौ के ऊपर है और वहीं ग्वार सीड की बात करें तो ग्वार सीड का जनवरी वादा देख रहे हैं चौंसठ सौ के ऊपर ट्रेड करता नजर आ रहा है। अमित जी, आपने जो लेवल्स दिए थे देख रहे हैं कि ग्वार गम और ग्वार सीड अब धीरे धीरे उन लेवल्स की ओर तेजी से बढ़ते नजर आ रहे हैं। आपको यहाँ से क्या लगता है, क्या यहाँ से ग्वार गम और ग्वार सीड में सस्टेनेबिलिटी देखने को मिल पाएगी?
बिल्कुल, जिस प्रकार हमारी पहले बात हुई थी कि पचपन सौ से छप्पन सौ की रेंज से बहुत ज्यादा नीचे ग्वार सीड जाता हुआ नहीं दिखता।
हम्म हम्म
इनफैक्ट हमने एक अच्छा टर्न अराउंड बासठ सौ तक बहुत ही जल्द आते हुए देखा था पिछले महीने, और इस बार जो तेजी है ये ज्यादा टिकाऊ दिखती है। ऐसा लग रहा है कि पैंसठ सौ साठ का एक इमीडिएट लक्ष्य ले सकते हैं, यानी अभी भी बाइंग का मौका है। इमीडिएट तौर पर तिरसठ सौ पचास का एक सपोर्ट है, यानी लगभग सौ रुपए के नीचे एक सपोर्ट आता है और एक सौ दस पॉइंट ऊपर का इमीडिएट लक्ष्य है। लेकिन ओवरऑल अगर मैं व्यू की बात करूं तो मुझे लगता है कि लगभग अड़सठ सौ का लक्ष्य लेकर ग्वार सीड में चला जा सकता है। उसी पर उसी प्रकार ग्वार गम में भी मेरे हिसाब से करंट लेवल से करीबन छह सौ रुपए की और तेजी बन सकती है। तो दोनों में ही ग्वार सीड और ग्वार गम दोनों में ही मैं तेजी में ही रहना प्रेफर करूंगा।
हम्म
मुझे लगता है कि ग्वार सीड में थोड़ी एक ज्यादा एक्सटेंडेड मूव देखने मिल सकती है ग्वार गम के मुकाबले।
जी ये सब जब बात करें अगर सोयाबीन की, तो सोयाबीन में देख रहे हैं कि लगातार चौंसठ सौ के ऊपर ही लेवल्स देखने को मिल रहे हैं। आपको क्या लगता है मैक्सिमम सोयाबीन में कितनी तेजी बन सकती है?
जी ठीक है, हालांकि एक्सचेंज पर तो फिलहाल सोयाबीन में जो ओपन कॉन्ट्रैक्ट्स हैं वही स्क्वायर ऑफ हो रहे हैं, आ, लेकिन अगर मैं आ, हाजिर बाजार में भी बात करूं या ओवरऑल एक price टारगेट की बात करूं सोयाबीन में, तो मुझे लगता है कि बहुत ही जल्द हम दोबारा छह हज़ार आठ सौ से छह हज़ार नौ सौ तक दाम को जाता हुआ देख पाएंगे।
हम्म जी हम्म
डाउन साइड में अट्ठावन सौ तक के लो लगते हुए देखे थे, उसके बाद हमने लगातार एक अपसाइड का रुख आते हुए देखा है। तो मुझे लगता है कि छप्पन सौ से सत्तावन सौ के स्तर जब तक होल्ड कर पा रही है प्राइसेस, तब तक बाय ऑन डिप की रणनीति होनी चाहिए। और हाजिर बाजार में भी हम देखेंगे कि जिस प्रकार जिस जब भी छह हज़ार के करीब बाजार आएगा, वहां से मुझे लगता है कि मांग जो है उभर के आएगी और दोबारा हम लगभग सिक्सटी नाइन हंड्रेड तक जो रिसेंट हाई देखे गए थे दिसंबर में, उसका एक रिपीट होता हुआ देख पाएंगे।
हम्म जी यही समय जी बात करें अगर कॉटन की, तो रिसेंटली एम सी एक्स कॉटन के वायदों को बैन करने की चर्चाएं उठती हुई नजर आई हैं कि कॉटन की जो कीमतें लगातार बढ़ रही हैं उसके चलते एम सी एक्स वायद कॉटन वायदा को बैन किया जाना चाहिए। आपको क्या लगता है? हालांकि अभी बैन करने से एम सी एक्स ने मना कर दिया है क्योंकि फंडामेंटली तेजी देखी जा रही है। आपको क्या लगता है इसका इसका इम्पैक्ट कॉटन की कीमतों पर पड़ता नजर आ सकता है?
जी बिल्कुल, देखिए फंडामेंटल स्ट्रांग है, इनफैक्ट ग्लोबली भी फंडामेंटल जो है कॉटन के लिए स्ट्रांग है। तो खैर बैन पे मैं कमेंट नहीं करना चाहूंगा, लेकिन मेरा मानना है कि अगर फंडामेंटल अंडरलाइन स्ट्रांग है तो हो सकता है हमें बैन के बाद भी हाजिर बाजार में price जो है वो तेज तेजी से ही ट्रेड करते हुए दिखे।
हम्म जी
इनफैक्ट जब प्राइसेस तीस हजार तक गिरी भी थी तब भी हमारी बात यही हो रही थी कि हमें जो चौंतीस हजार के लेवल है दोबारा देखने मिलेंगे और उसके ऊपर भी बाजार जा सकता है।
हम्म
आज हम पैंतीस हजार के ऊपर भी ट्रेड कर पा रहे हैं। कुछ समय तक मेरा मानना है कि एक दायरे का कारोबार बना रहेगा, जहां पर जो दायरा होगा वो छत्तीस हजार तीन सौ से लेकर चौंतीस हजार चार सौ का होगा, यानी दो हजार रुपए की रेंज में अप एंड डाउन होता रहेगा। लेकिन ओवरऑल इसका रुझान ऊपर की तरफ है, यानी मैंने नेक्स्ट एक महीने की बात करूँ तो मेरा मानना है कि हम सैंतीस हजार छह सौ तक के लक्ष्य देख पाएंगे, यानी करंट लेवल से भी करीबन छह फीसदी की और तेजी और मैं पोजिशनल बेसिस पे एक्सपेक्ट कर रहा हूँ।
हम्म
तो ओवरऑल मुझे लगता है कि जो प्राइसेस हैं वो तेजी की तरफ ही रुख बरकरार रखेंगे।
जी जी अमित जी, आखिरी सवाल रहेगा मेरा आपसे, टॉपिक्स क्या देना चाहेंगे आप जिसमें पूरे कारोबारी सप्ताह अच्छा मुनाफा कमा के चला जा सकता है?
जी, मेरे ख्याल से मसाला पैक में धनिया में डेफिनेटली बाइंग करके चल सकते हैं। और सेकेंडली मेरा मानना है कि एम सी एक्स कॉटन में भी जिस प्रकार मैंने अभी बताया कि छह फीसदी की और तेजी ओवरऑल पोजिशनल पर्सपेक्टिव बाकी है, तो ये दो काउंटर्स है जहाँ पर आ, अच्छी खासी तेजी बरकरार है।
हम्म
वहीं अगर बिनौला खल की भी बात करूँ तो मेरा मानना है कि पैंतीस सौ पचास का लक्ष्य पेंडिंग है, तो उस लक्ष्य के लिए भी short to medium term basis buying करके चला जा सकता है।
हम्म जी बहुत बहुत शुक्रिया अमित जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, जानकारी साझा करने के लिए।
तो ये था एक छोटा सा कृषि फसल बाजार का अपडेट कि शाम के कारोबारी सत्र में किस कृषि फसल के अंदर कितनी मंदी तेजी देखने को मिल रही है और उस पर हमारे एक्सपर्ट की क्या राय थी। फिलहाल बाजार की चाल में अभी के लिए बस इतना ही, लेकिन आप कहीं जाएगा नहीं क्योंकि खबरों का सिलसिला लगातार यूं ही बना हुआ है Market Times TV पर।